आगे FIIs DIIs की बातचीत करते हैं और इसके साथ साथ निफ्टी और Nifty-Bank की बातचीत करेंगे। डिम्पी, एक दिन की हमने देखा कि ब्रेक लगा FIIs की खरीदारी पर कैश में और कल फिर से बाइंग आई है FIIs की तरफ से। हालांकि क्वांटम थोड़ा छोटा रहा है 500 करोड़ रुपए के आसपास का, लेकिन इंडेक्स ऑप्शंस में 35,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की सेलिंग है नेट नेट। इसको कैसे देखें, कैसे समझें इसको?
देखिए, कल का तो एक तो पूरा सेशन डल सेशन था। कल हमने सुबह ही आपको बताया कोई छोटा मोटा काम हो तो आप घर का करके आ जाओ, क्योंकि बाज़ार को कहीं नहीं जाना है। और इतना डल सेशन आपने मेरे को लगता है एक महीने में नहीं देखा होगा, जब निफ्टी जो कि पच्चीस हज़ार का इंडेक्स है उसकी क्लोजिंग चौंतीस पॉइंट ऊपर, bank nifty जो कि बावन हज़ार का इंडेक्स है उसकी क्लोजिंग सिर्फ पैंतीस पॉइंट ऊपर हुई है। आप इसी से अंदाज़ा लगाइए इस पैंतीस पॉइंट की क्लोजिंग में, यानी कि सुबह से लेकर शाम तक में क्या पाया, क्या खोया, खोया भी क्या, खोया भी कुछ नहीं, है ना। तो कुल मिला के कल पूरी तरह से एक शांत ट्रेड था। हमने कल भी आपको बात नोटिस कराई थी कि बाज़ार इस समय अब ग्लोबल मार्केट्स के अधीन हो चुका है। उसकी अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी वो इतनी ही क्रिएट कर सकता है कि वो सेक्टोरल चर्निंग करा देगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक थीम को पकड़ के उसका फ्लो अच्छा दिलवाएगा आपको, या फिर हो सकता है थोड़ा बहुत हेजर्स को और थोड़ा बहुत राइटर्स को कुछ हद तक बेनिफिट दिलवाए। इससे ज़्यादा मार्केट कल कुछ नहीं कर रहा था और ना ही डाटा अलाउ करने दे रहा था कि आप कुछ करो। एक और चीज़ बताइए, आप हम सब इतने बड़े इवेंट के सामने खड़े हुए हैं, आज शाम को वहाँ पे फैसला आ जाएगा, कल आप उसका रिएक्शन दोगे Fed के इस बयान का कि आधे परसेंट, और ये आज से नहीं आप बोल रहे हैं, ये हम पिछले छः महीने से बोल रहे हैं। और छोड़ दीजिए इस ब्याज दरों की इंपॉर्टेंस को, आप इसी से लगाइए, यूएस की इकॉनमी इसको सुनना चाहती है जो कि हमसे फाइव टाइम्स बड़ी इकॉनमी है, वो भी ये जानना चाहते हैं कि हमको इकोनॉमिकली और मेहनत करनी पड़ेगी या फिर हमारे को थोड़ा Fed हेल्प करेगा इस मामले में। Fed की भी दुविधा समझ सकते हैं हम कि जो किया उस पर पानी नहीं फेरेगा वो भी। तो बड़ा ही इम्पॉर्टेंट सवाल रहेगा सबके सामने ये। लेकिन क्या FIIs की होल्डिंग और मान लीजिए इंडिया विक्स ये आपको बता रहा है कि कुछ होने जा रहा है? मेरे हिसाब से तो नहीं। मेरे हिसाब से एक इवेंट लेस होने की तरफ हम गुजर रहे हैं। ये मेरे लिए एक इवेंट ज़रूर है, लेकिन मैं डाटा के बेसिस पे बोल सकता हूँ कि बहुत बड़ा फ़ायदा या बहुत बड़ा नुकसान भारतीय बाज़ारों को इस इवेंट से नहीं होगा। ये मैं आज ही आपको बता रहा हूँ, अभी तो इवेंट क्लोज भी नहीं हुआ, इवेंट क्लोज भी नहीं हुआ, मैं आपसे पहले आपको बता रहा हूँ। बहुत बड़ा फ़ायदा, बहुत बड़ा नुकसान with the help of a data reading कुछ नहीं होने जा रहा है। पहले दूसरा पॉइंट मैं इसी के अंदर जोड़ देता हूँ, जब आपने FIIs के नंबर के बारे में जिक्र किया कि FIIs ने कैश में, तो इंडेक्स ऑप्शंस का नंबर भी आपने चेक ही किया होगा, करीब पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का सेल आया। कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी थी, तो मंगलवार को रहती है, तो उसके पास नंबर पच्चीस हज़ार करोड़ का था, यानी कि आउट ऑफ थर्टी फाइव थाउजेंड पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का इस्तेमाल फिन निफ्टी के अंदर राइटिंग के तौर पर या उनके प्रीमियम्स ईटिंग के तौर पर हुआ या उनके कॉल्स के प्रीमियम को ईट किया गया।
कुल मिला के लबोलबाब सारी बात का यही है कि ना तो FIIs का एग्रेशन, ना ही ऑप्शंस का डाटा, ना ही इंडिया विक्स, ना ही कोई ऐसी सेक्टोरियल चर्निंग मिल रही है जो उस तरफ इशारा कर रही है कि नहीं मैं ग्लोबल देखूंगा। ऐसा कहीं कुछ नहीं दिख रहा दूर दूर तक। थोड़ा बहुत आप ध्यान रख सकते हैं तो इस कनेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं FIIs के पॉइंट ऑफ व्यू से बता देता हूँ, हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर पे या तो रियल एस्टेट पे थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं, बस थोड़ा बहुत ऑटो पे, वो भी बड़े शेयर्स पे जहाँ पे FIIs typically आते हैं, जैसे टाटा मोटर्स या मारुति या इस तरह का कोई और बड़ा शेयर M and M type, छोटे पे नहीं कुछ भी। तो मेरे लिए ये इवेंट लेस होने अभी तक तो मैं आज सिर्फ 24 घंटे पहले आपके सामने, 24 घंटे पहले तक मार्केट के अंदर कोई एग्रेसिव डाटा नहीं है, किसी तरह का कोई एग्रेशन नहीं है, आप बिल्कुल शांति से निकल जाएंगे। और एक और चीज़ अभिषेक जी, आप तो खुद ही जाने, दो चीज़ों पे ही डिस्कस हो रहा है, पहला 0.25, दूसरा 0.50। मेरा मानना है कि 0.50 पे एग्रेशन नहीं आएगा, 0.25 पे डिप्रेशन नहीं आएगा। यही दो तो नंबर पे डिस्कशन हो रहा है ना, इन दोनों नंबर्स पे डाटा कह रहा है कुछ नहीं करूंगा मैं, देख लीजिएगा आप।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल चर्चा यही है डिम्पी कि कितनी घटेंगी दरें, आधे परसेंट आए तो खैर लोग, बहुत सारे लोग ये भी टेंशन जता रहे हैं कि महंगाई ना बढ़ जाए, तो देखते हैं कि Fed का स्टांस रहता क्या है। कमेंट्री काफ़ी क्रूशियल होगी क्योंकि यहाँ से ना पाथ आगे क्या होगा दरों में कटौती को लेकर वो भी थोड़ा क्लियर होता हुआ दिखेगा। लेकिन बाजार पर लौटते हैं, कल का सत्र जैसा कि आप बता रहे हैं कि हमने एक शांत कारोबार देखा, बहुत एक्शन नहीं हुआ। अगर हम टोटल रेंज की बात करें Nifty की तो दिन भर के कारोबार में सिर्फ नब्बे अंकों की रेंज रही। अब जबकि इवेंट बिल्कुल सामने खड़ा डिम्पी, क्या आज भी एक रेंज वाला ही कारोबार होगा? और दूसरी चीज कि क्या इवेंट को थोड़ा एंटिसिपेट करके कि रेट कट आ रहा है, क्या कुछ पोजीशन फ्रेश लेना ठीक रहेगा इस लेवल पर?
आ, मैं दोनों क्वेश्चंस का जवाब इनफैक्ट मार्केट ने दिया हुआ है। पहला, जैसे आप कल बता रहे हैं कि 90 पॉइंट की कुल मिला के रेंज थी, इस 90 पॉइंट में 15 पॉइंट इधर से काटिए, कम से कम 15 से 20 पॉइंट, और 15 से 20 पॉइंट इधर काट दीजिए ओपनिंग और क्लोजिंग में से, तो 30 पॉइंट काट दिए, कुल मिला के बने 60 पॉइंट। तो इवेंट से हम कल 48 घंटे दूर थे, तो कल जब 60 पॉइंट की रेंज है, आज क्या वो रेंज ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन में तब्दील होगी? तो उसका जवाब है ना, वो नहीं होगी। दूसरा क्वेश्चन आपने पूछा कि क्या इसी एंटिसिपेशन में बाजार कुछ चल सकता है? इसी एंटिसिपेशन में कि 0.25% का कट या आधे परसेंट का कट आएगा, ऑलरेडी हम ऑल टाइम हाई पे हैं, आप 25,400 पे ही हो, आप आपका 443 नहीं है, 445 नहीं, इतना ही तो फर्क है। ऑलरेडी तो आप 400 पे ही हो, 418 पे आपकी कल की क्लोज मिली है, तो आप ऑल टाइम हाई पे मार्केट ने तो 3 दिन पहले ही ये फैसला सुना दिया कि आप कट लाओ चाहे नहीं लाओ, मैं अपने हिसाब से अपनी चीज़ों को मैनेज करके मैं ऑल टाइम हाई पे खड़ा हूँ। तो इसके पास दो तरीके हैं। अब क्या आप यहाँ पे पोजीशंस आपको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए? देखिए, इवेंट से पहले कोई भी पोजीशन लेना एक रिस्की ट्रेड होता है।
क्या सर कैलकुलेटेड रिस्क हो सकता है? हाँ, एक कैलकुलेटेड रिस्क हो सकता है, बट उसके लिए आपको अपना माइंड प्रिपेयर करना होगा। ये माइंड प्रिपेयर करना क्या होता है? ये माइंड प्रिपेयर करना मतलब कि लेवल के हिसाब से सोचना होगा, तब अपनी भावनाओं को आप एकदम से उठा के साइड में रख देना कि नहीं जी अभी चल जाएगा, नहीं जी अभी टूट जाएगा, अभी चल जाएगा, अभी टूट जाएगा, आपके और मेरे बोलने से नहीं होगा, ये सिर्फ और सिर्फ डाटा के बेसिस पर होगा। तो मैं आपको दो लेवल शेयर कर देता हूँ। अगर आपको इवेंट से पहले सिर्फ देखना है तब भी, सिर्फ लेना है तब भी, या सिर्फ बेचना है तब भी, 25,500 पहला एक रेजिस्टेंस के तौर पर मार्केट के पास रहेगा। मैं 500 में 50 पॉइंट का क्वेश्चन और जुड़वा देता हूँ, 550 कर देता हूँ। 25,500 550 वाली रेंज एक रेजिस्टेंस की रेंज होगी। आप 400 पे खड़े हैं, आपने बोला कि कल कुछ अच्छा आ जाएगा तो कितना चलोगे, तो मैंने आपके सामने बता दिया आपके पास सिर्फ चलने के लिए 100-150 पॉइंट है। इसलिए मैं इसको थोड़ा इवेंट लेस होकर समझ रहा हूँ, क्योंकि जो इवेंट को करना था वो मार्केट दो दिन पहले ही कर चुका है। जो इवेंट को करना था कि हम 25,000 पे खड़े हैं, हमको 25,500 पे ले जाओ, आपकी हेल्प लगेगी, वो भाई भाई साहब तो पहले ही आ गए 25,400 पे। ठीक, दूसरा पॉइंट, अगर इवेंट खराब पास होता है तो आप कहाँ तक जाओगे? तो आप 25,200 तक जाओगे। ये पहला पॉइंट है। ज़्यादा डीप हुआ, ज़्यादा निराशा आ गई, ज़्यादा कुछ प्रेशर बन गया, प्रेशर है नहीं वैसे मैं बता दूं, प्रेशर बन भी गया, मान लो हाइपोथेटिकल सिचुएशन, प्रेशर बन भी गया तो 25,000 से नीचे आप नहीं जाओगे। तो आपके पास अब दो स्टॉप लॉसेज हो गए, 25,200 और 25,000 का, और ऊपर जाते समय 25,500 550 का एक रेजिस्टेंस हो गया। तो कुल मिला के मार्केट इसी के बीच में ट्रेड करेगा। डिप मिल जाए आज के दिन में, जिसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम है, डिप मिल जाए तो प्लस कर लेना, ऊपर आ जाए तो बेच देना, भले थोड़ा इवेंट से पहले आपको बेचना हो कि भैया ठीक है हमारे तो टारगेट ऑलरेडी यही है, जब साढ़े पाँच सौ पे एक मिनट के लिए मार्केट को रुकना भी है तो हम चार सौ साढ़े चार सौ पे बेच दें तो क्या फ़र्क पड़ रहा है, सौ पॉइंट का फ़र्क है, कभी आगे पीछे और देख लेंगे, तो वो आपका कॉल है, हाँ उसमें मैं जाऊँगा नहीं। लेकिन मैंने आपको रेंज बता दी, शॉर्ट करना नहीं है, शॉर्ट के लिए ना एग्रेशन डाटा है, ना ही सामने इवेंट ऐसा बता रहा है कि वो बहुत कुछ नेगेटिव करने जा रहे हैं, जिसकी उम्मीद उन्होंने जगाई है कम से कम कुछ तो करेंगे आप। और ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए देखिए, हमने कल भी आपको बताया था one of the finest day होगा राइटर्स के लिए। आज मैं बताता हूँ one of the finest day है राइटर्स के लिए। आज राइटिंग फिर से कीजिएगा, लेकिन थोड़ा आज देख के कीजिएगा, क्योंकि अब आप इवेंट के और क्लोज आ गए। कल 48 घंटे दूर थे, आज सिर्फ आप 24 घंटे दूर हैं, तो आप और क्लोज हैं उसके, ठीक है। तो थोड़ा सा आज वॉलेटिलिटी उस हिसाब से होगी, अदरवाइज वैसी कोई दिक्कत नहीं है। जो मैंने आपको रेंज बताई है इसी रेंज में मार्केट आज फिर से प्ले करेगा।
ओके, तो निफ्टी की रेंज तो हमने समझ ली, पर डिम्पी Nifty Bank के लिए क्या कुछ रेंज होनी चाहिए? क्योंकि कल भी हमने देखा था कि आखिरी आखिरी तक जाते जाते ऑलमोस्ट फ्लैट हो गया था Nifty Bank. तो आज किन लेवल्स पे नज़र रखें, दोनों ही शॉर्ट और लॉन्ग वालों को क्या करना है?
देखिए, सेंसिटिविटी के हिसाब से ज़्यादा bank nifty पर असर आना चाहिए और आप खुद ये बात जानते हैं कि bank nifty को चलना है, इसका ऑल टाइम हाई यहाँ से करीब दो हज़ार हज़ार सवा सौ पॉइंट दूर है, मतलब तेरह सौ पॉइंट दूर है करीब करीब। तो आप ये बात खुद से जान लीजिए कि bank nifty थोड़ा ज़्यादा असर डालेगा, असर देखेगा। मैं दो लेवल से ही पहले क्लियर कर देता हूँ, उसके बाद मैं किसी और चीज़ पे जाऊँगा। बावन हज़ार एक सौ अट्ठासी पे हो, कल की क्लोजिंग चेक करो, सिर्फ पैंतीस पॉइंट हटाओगे तो एक बावन हज़ार एक सौ समथिंग पे थे। उससे पहले की क्लोजिंग आप चेक करोगे तो आप बावन हज़ार के जस्ट थोड़ा पहले नीचे थे। तो दो तीन दिन के अंदर आप नियर टू बावन हज़ार और बावन हज़ार के ऊपर हो। क्या मार्केट में इन लेवल्स जिन्होंने बनाए या जो देख रहे हैं, क्या उनको नहीं पता Fed का ये फैसला आने वाला है? सबको सबको मालूम है। हमारे से बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन आगे की चलती है मार्केट के अंदर, क्योंकि multiple sources, multiple reports, multiple algo systems available हैं आज की डेट में, तो जिसका बेनिफिट बहुत आसानी से उठाया जा सकता है रीडिंग के लिए। फिर भी इक्यावन हज़ार आठ सौ और बावन हज़ार ये दो सपोर्ट एरिया हैं। आप बोलेंगे दो सपोर्ट एरिया मतलब बावन हज़ार से लेके इक्यावन आठ सौ तक का डिप वैसे आ सकता है अगर कोई नेगेटिव जाता है तो, कुछ भी अगर नेगेटिव जाता है, जिसकी प्रोबेबिलिटी मेरे हिसाब से थोड़ी कम है। मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ, ऊपर आने पर मार्केट के पास एग्रेशन नहीं है, ये ओपन इंटरेस्ट में भी नहीं है, ये शॉर्ट्स की कवरिंग करवा चुका है। एक बात मेरे को बताइए, आप इवेंट क्लोज करेंगे तो डर किसको लगेगा? अगर अच्छा आया तो शॉर्ट्स वालों को लगेगा, उनकी कवरिंग तो पहले ही करा चुके हैं ये, फिर कैसे चलाएंगे? फिर बोले जी लॉन्ग से चलाएंगे, खरीद लेंगे मार्केट को, उससे चलेगा बाजार। खरीद कैसे लोगे आप? खरीदने के लिए आपको एग्रेशन चाहिए, आपके लीडर्स का पार्टिसिपेशन चाहिए, वो एब्सेंट है अभी। तो जगाना उन्हीं को ही है, आप अपने लीडर्स को जगाओ और उन्हीं के ही पर राइड करो, तभी बाजार चलेगा, नहीं तो ये इवेंट लेस होके निकल सकता है। जैसे मैंने आपको फर्स्ट लाइन पहले की शुरुआत की लाइन भी बताई है, लेकिन मैं फिर भी लेवल्स क्लियर कर देता हूँ। बावन हज़ार पाँच सौ, बावन हज़ार आठ सौ, मेरे को इससे ऊपर फिलहाल मेरे को तो बावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर भी नहीं लगता, वैसे मैं आपको बता दूं बावन हज़ार पाँच सौ मेरे लिए एक लास्ट पॉइंट है जो इस इवेंट को डिस्काउंट करेगा ऊपर जाते समय, और हमारे लिए इक्यावन हज़ार आठ सौ नीचे का पॉइंट हो गया। तो सात सौ पॉइंट की रेंज के अंदर मैं चार दिन से फंसा हूँ इवेंट से पहले, और मेरे को लग रहा है मैं इवेंट के बाद भी इसी रेंज में फंसा रहूँगा। ये प्रोबेबिलिटी ये कह रही है। आगे देखते हैं इवेंट क्लोज होने पर क्या मिलता है, इसलिए अपने आप को लाइट रखिएगा, शॉर्ट करना नहीं है। कोई डिप मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं मिले तो आपका अपना रिस्क है, आपका अपना रिस्क रिवॉर्ड है जो कि वन इस टू वन कैलकुलेटेड है। पुराने वालों को जाना नहीं है, नए वालों को आना नहीं है। मोटा मोटी इसी लेवल पे मैं आपके सामने आज के इस चर्चा को, Nifty-Bank nifty और ओवरऑल मार्केट की चर्चा को क्लोज कर रहा हूँ। मेरे को लीडरशिप चाहिए और लीडरशिप बिना ग्लोबल मार्केट्स के चाहिए, तब मैं बाजार को ज़्यादा हेल्थी समझूंगा, नहीं तो मेरे लिए इवेंट ये सिर्फ इवेंट भर रह जाएगा, मेरे को ज़्यादा इसका इम्पैक्ट लगेगा कुछ नहीं। खैर।